हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त बियर ग्रिल्स और आज हम चलने वाले हैं यहाँ की सबसे पौराणिक जगह पर। तो सबसे पहले तो आप यहाँ बाहर देख सकते हैं भैया गाड़ी को साफ कर रहे हैं क्योंकि बाहर वो काफ़ी गंदी हो चुकी है। उसके बाद हम घर से निकल जाते हैं भगवान से विनती कर कर के हमें रास्ते में कोई भी रुकावट ना मिले, लेकिन हम जैसे ही घर से निकलते हैं हमें रास्ते में सबसे पहले रुकावट मिल जाती है। अभी दोस्तों बीजेपी चुनाव जीत चुकी है तो हमारे यहाँ के एमएलए साहब यहाँ पर सभी को शुक्रिया करने के लिए आए हुए हैं। कुछ टाइम इंतजार करने के बाद हम वहाँ से निकलने ही वाले थे, लेकिन कुछ ही टाइम में हमें वहाँ दो सज्जन भागते हुए नजर आते हैं। इन सज्जनों को क्या तकलीफ है। उसके बाद हमारे एमएलए साहब भी अपने घर के लिए निकल जाते हैं और हम भी अपने मंजिल के लिए वहाँ से आगे के लिए निकल जाते हैं। अभी बाहर का मौसम काफ़ी ठंडा हो चुका है, इसीलिए हम गाड़ी में अपना हीटर चालू कर लेते हैं। वैसे तो दोस्तों Indore आने का हम दोनों भाइयों का कोई प्लान नहीं था, लेकिन दोस्तों अभी मौसम काफ़ी अच्छा हो रहा था, इसीलिए हम दोनों भाई Indore जाने के लिए निकल चुके हैं। आप सभी कभी भी Indore में शाम के टाइम में मत जाना, क्योंकि दोस्तों Indore में आपको कुछ मिले या ना मिले आपको शाम के टाइम ट्रैफिक ज़रूर मिलेगा। काफ़ी टाइम गाड़ी में सफ़र करने के बाद दोस्तों हम Indore आ गए हैं। यहाँ पे दोस्तों आप रास्ते में देख सकते हैं कितना ट्रैफिक है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा था, Indore में आपको कुछ मिले या ना मिले ट्रैफिक आपको भरपूर मिलेगा। बीच रास्ते में जाते हुए हमें कोई बर्बाद होता हुआ दिखा, अरे मेरा मतलब है कोई शादी करता हुआ दिखा। सबसे पहले तो हम उस सज्जन के लिए दो मिनट का मौन रखकर उसकी शांति के लिए प्रार्थना करते हैं।
शादी करके शादी करके फंस गया यार, अच्छा खासा धक्का मारा।
फिर हम आ जाते हैं सपनों के शहर Indore में। वहाँ पर हम आ जाते हैं Indore के प्रसिद्ध कैफ़े पर और वहाँ पर हम कुल्हड़ चाय पीते हैं। उसके बाद हम वहाँ पर ऑर्डर दे देते हैं एक सैंडविच का। कुछ टाइम में वहाँ पर हमारा सैंडविच भी हमारे हाथ में आ जाता है, जिसका स्वाद दोस्तों काफ़ी अच्छा था। आप Indore में हो इस बात का पता आपको इसी बात से लग जाएगा कि यहाँ पर लोग सैंडविच पर भी सेव मिर्चा डाल देते हैं। उसके बाद हमें रास्ते में मिलती है खेर छोड़ो।
बवाल चीज है बे, साला सिस्टम हिल जाता है। अपनी पकड़ो।
उसके बाद ट्रैफिक का शिकार होकर जैसे तैसे हम अपनी मंजिल के लिए आ ही जाते हैं। तो अभी है दोस्तों हम Indore के सबसे भीड़ वाले एरिया में, जिसका नाम है Rajwada. बड़ी मुश्किल से पार्किंग मिलने के बाद हम अपनी कार को वहाँ पार्क कर देते हैं और वहाँ से निकल जाते हैं। यहाँ Rajwada पर दोस्तों बहुत पुराना मंदिर बना हुआ है, तो हम आज उसी को देखने आए हैं। तो अब हम एंट्रेंस से होकर मंदिर के अंदर जा रहे हैं। हम यहाँ पहली बार आए हैं दोस्तों, तो आज हम भी आपके साथ में पहली बार यहाँ पर दर्शन करेंगे। अंदर जाते ही सबसे पहले हमें गेट पर मिल जाते हैं इंचार्ज, जो हमें बोलते हैं,
रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे, सिस्टम पार देंगे।
ये मंदिर दोस्तों काफ़ी बड़ा है और यहाँ पर इतनी जगह भी है जो कि पहले हवन करने के यूज़ में होती होगी। ये मंदिर दोस्तों शंकर भगवान का है और ये पूरा पिलर्स से बना हुआ है। दरअसल इतने पिलर्स की तो यहाँ जरूरत भी नहीं थी सपोर्ट के लिए। उसके बाद दोस्तों हम वहाँ से बाहर निकल कर बाहर के ग्राउंड में आ जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बड़ा यहाँ का ग्राउंड है। यहाँ पर दोस्तों आपको ग्राउंड में काफ़ी कपल्स मिलेंगे जो यहाँ पर बैठ कर बात कर रहे हैं, शायद वो यहाँ पर स्टडी करने के लिए आए होंगे।
नहीं झूठ बोल रहा है।
No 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 I am telling.
उसके बाद दोस्तों वहाँ पर हनुमान जी का एक बाहर मंदिर था, उनके हम दर्शन कर लेते हैं और दर्शन करके हम बाहर आ जाते हैं। वहाँ पर आपको एक नदी दिखेगी जो कि काफ़ी बड़ी है और पूरे Indore का पानी उसी में जाकर इकट्ठा होता है। मंदिर के दर्शन करने के बाद हम आ जाते हैं वहाँ से मंदिर की ओर। यहाँ मंदिर में आप देख सकते हैं आपको तीन शिवलिंग मिलेगी और जैसे ही आप वहाँ गेट से बाहर निकलोगे आपको वहाँ नंदी जी मिल जाएंगे। वहाँ पे दर्शन करने के बाद हम निकल जाते हैं हमारी नेक्स्ट मंजिल पर। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं हमारे दूसरे मंजिल पर, जहाँ पर अभी अभी कलर हुआ है। ये मंदिर दोस्तों माता जी का है और यहाँ पर पूरा केसरिया कलर किया गया है। उसके बाद दोस्तों हम वहाँ से नीचे आ जाते हैं और यहाँ पर भी आपको एक मंदिर मिलेगा जहाँ पर आपको देख सकते हैं वहाँ पर भैरव बाबू जी बैठे हुए हैं और आप उनके भी यहाँ से दर्शन कर लीजिए। लेट बहुत हो चुका था दोस्तों, इसीलिए हम वहाँ दर्शन करके वहाँ से अपने घर के लिए निकल चुके हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं और मेरे भैया घर के लिए निकल चुके हैं। आप सभी का धन्यवाद दोस्तों आज की वीडियो देखने के लिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.